खेलों पर आधारित फिल्में बॉलिवुड में पिछले कुछ वर्षों से बनने लगी हैं और चट्दे इंडिया, भाग मिल का भाग, मेरी कौम और पांसीं तोमर जैसी बहतरिन फिल्में देखने को मिली हैं इसी सब्ता राजकुमार हिरानी और आर माधवंदारा निर्मित साला खरूस रिलीज हुई है जिसके प्रस्ट भूमे में बॉक्सिंग का खेल है खरूस का इस्तेमाल बॉक्सिंग के कोच आधी तोमर के लिए किया गया है जो मूफट है और किसी से डरता नहीं है बड़े अधिकारी से भिड़ने के बदले में उसका ट्रांसफर हिसार से चेननी कर दिया जाता है आधी की पार्की नजर तो ऐसे खिलाडी को ढून रही है जिसमें आग हो मच्छी बेचने वाली जोपर पट्टी की लड़की मधी पर आधी की नजर पड़ती है अपनी जेब से आधी 500 रुपे रोजाना मधी को देता है और उसे बॉक्सिंग का प्रशिक्षन देता है आधी भी बॉक्सर था जिसके साथ साजिश होती है और उसका विश्व चेंपिन बनने का सपना अधूरा रह जाता है मधी के साहरे वस सपना पूरा करना चाहता है लेकिन मधी का गुस्सिल व्यवार बहनों की आपसी प्रतिंगंदिता खेल में राजनिती और आधी का अखड़ व्यवार जैसी कई रुकावटें उसके रास्ते में हैं सुधा कॉंगरा द्वारा निर्देशित इस फिल्म की शुरुवात बढ़िया है आधी का खडूसपन और आगोगलती मधी से फिल्म उम्मीद जगाती है लेकिन दीरे दीरे यहाँ फिल्म चकदे इंडिया की राह पर चलने लगती है हौकी की जगह बॉक्सिंग ने ले ल उसका अपनी छोटी बहन से इर्शा करने वाली बात फिल्म में अधूरे तरीके से रखी गई है इसी तरह मधी का आधी के प्रती आकरशित होना कहानी में खास प्रभाव नहीं छोड़ता खेलों में राजनीती और योन शोशन अब स्पोर्ट्स फिल्मों के फार्मूले ब लगते हैं खास तोर पर दूसरे हाफ में खामियों के बावजुद फिल्म में रूची इसलिए बनी रहती है क्योंकि कुछ अच्छे दर्श बीश-बीश में देखने को मिलते रहते हैं मधी की आकरमकता फिल्म में उर्जा भरती है आधी और मधी के किरदार इस तरह लिख है वे सच्पूश में खिलाडी है इसलिए उनके बॉक्सिंग वाले सीन बड़िया बन पड़े हैं अभीने करना भी वे अच्छे से जानती है नासर और जाकिर हुसेन मजह वे अभीनेता है और अपने किरदारों को उन्होंने बहतरीन तरीके से जिया है कमियों के झाले बावज।